हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में। आज हम साइंस के लिए एमसीक्यूज़ का एक वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें हम साइंस से रिलेटेड एमसीक्यूज़ को पढ़ेंगे। हमारा पूरा पेपर एमसीक्यू बेस्ड होगा। यहाँ पर हम पचास साठ एमसीक्यूज़ के बारे में डिस्कशन करेंगे और लास्ट में कुछ और भी क्वेश्चंस हैं जो मैंने आपके लिए लिए हैं। तो चलिए देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर मैं इसके डायरेक्ट आपको आंसर्स बताऊंगा, ज़्यादा डिटेल नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपके दो चैप्टर में से ही पचास एम सी क्यूज़ ले लिए हैं, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है। जैसे कि पहले यहाँ पर दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन को लिया है, क्योंकि कुछ बच्चों की ये शिकायत रहती है कि सर हम तो इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हैं, हमें हिंदी में समझ में नहीं आता, और कुछ बच्चों की ये शिकायत रहती है कि सर हम हिंदी में पढ़ते हैं, हमें इंग्लिश में समझ में नहीं आता। तो अब इसमें आपको इस तरीके की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। मैंने क्वेश्चंस को दोनों लैंग्वेज में ले लिया है। जैसे कि पहला क्वेश्चन दे रखा है इसने कि द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या है, तो बताना है पदार्थ बनाया या नष्ट नहीं किया जा सकता, पदार्थ बनाया या नष्ट किया जा सकता है, पदार्थ केवल बनाया जा सकता है, या पदार्थ केवल नष्ट किया जा सकता है। तो आप जानते हैं कि बेटा जो द्रव्यमान संरक्षण का नियम है, द्रव्यमान संरक्षण का नियम ये कहता है कि कोई भी चीज़ मान लेते हैं ये एक किलो है, अगर हमने इसको तोड़कर इधर दो टुकड़ों में तोड़ दिया तब भी ये क्या रहेगी, एक किलो रहेगी, यानी कि इसका द्रव्यमान क्या रहता है, समान रहता है। तो इस वजह से आपका पहला ऑप्शन जो है कि पदार्थ बनाया या नष्ट नहीं किया जा सकता, तो ये आपका क्या सही होगा, तो इंग्लिश में क्या हो जाएगा, matter can not be created और डिस्ट्रॉयड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है कि संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, यानी कि what is a balanced chemical equation, यानी कि जो बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन होती हैं वो कैसी होती हैं। तो ये पहला ऑप्शन दे रखा है इसका कि इसके जो दोनों पक्ष हैं, दोनों पक्ष समान संख्या परमाणु वाले समीकरण होते हैं, या है दोनों पक्षों पर असमान संख्या में परमाणु वाला समीकरण होता है, या किसी भी पक्ष पर परमाणुओं के बिना समीकरण होता है, या केवल अभिकारकों वाला समीकरण होता है। तो आप एक बात जानते हैं कि बैलेंस इक्वेशन क्या होती है। बैलेंस इक्वेशन तब होती है कि जैसे मान लेते हैं ये है, इधर मान लेते हैं मेरे पास पाँच एच थे, तो जब तक मेरे पास इधर पाँच एच नहीं होंगे, मान लेते हैं इधर दो ओ थे तो ओ टू थे, तो इधर भी जब तक मेरे पास टू ओ नहीं होंगे तब तक ये क्या नहीं होगी, बैलेंस नहीं होगी। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि इसके दोनों पक्ष क्या होते हैं, दोनों पक्षों पर समान संख्या में परमाणुओं वाला समीकरण। तो इसका पहला आंसर हो जाएगा क्या, an equation with equal number of atoms on both side. तो ये समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट पर चलते हैं। यहाँ पर मैं आपको कॉन्सेप्ट नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये सिर्फ एक एमसीक्यू बेस्ड वीडियो है और हमें कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को रिवाइज़ करना है, वरना तो इसमें भी हम कॉन्सेप्ट डिस्कस कर सकते थे जो क्वेश्चन आता जा रहा था उसके बारे में। जैसे क्वेश्चन नंबर तीन है, what is reactant, क्या है what is reactant, तो ये हिंदी में है अभिकारक क्या है। तो अभिकारक क्या होते हैं, एक अभिक्रिया के दौरान बनाया गया पदार्थ होते हैं या एक अभिक्रिया के दौरान उपयोग किया गया पदार्थ। तो एक अभिक्रिया के दौरान ये क्या किए जाते हैं, उपयोग किए जाते हैं। इसका मतलब अभिकारक क्या है? अभिकारक आप जानते हैं कि यह अभिक्रिया की दर को क्या कर देते हैं, तेज या धीमा कर देते हैं। इसका मतलब इनको हम अभिक्रिया के दौरान क्या करते हैं, यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज अ प्रोडक्ट, यानी कि उत्पाद क्या है। उत्पाद का मतलब देखो, जैसे मान लो ये आटा था, आटा, आटे से आपने क्या बना ली, रोटी बना ली, रोटी। तो यही रोटी जो बनी है ये क्या है, हमारा उत्पाद। तो क्या होता है उत्पाद? एक अभिक्रिया के दौरान बनाया गया पदार्थ होता है, बिल्कुल सही बात है। एक अभिक्रिया के दौरान उपयोग किया गया पदार्थ, भाई इसको हम अभिक्रिया के दौरान उपयोग तो करते नहीं है, नहीं करते। और ना ही एक अभिक्रिया में शामिल होने वाला पदार्थ है, शामिल भी नहीं होता। एक अभिक्रिया से पहले बनाया गया, अभिक्रिया से पहले कैसे बन जाएगा, अभिक्रिया के दौरान बनाया गया पदार्थ होता है। तो इसका कौन सा आंसर हो जाएगा, ए, एक अभिक्रिया के दौरान बनाया गया पदार्थ। तो इंग्लिश ये कौन सा हो जाएगा, a substance that is form during a reaction. Next पर चलते हैं, नेक्स्ट की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है what is an endothermic reaction, यानी कि जो अंतःस्रावी अभिक्रिया क्या है। यहाँ पर अंतःस्रावी अभिक्रिया के बारे में बात कर रहा है। तो अंतःस्रावी अभिक्रिया कैसी होती है, जो ऊष्मा छोड़ती हैं, जो हीट रिलीज करती हैं। तो कौन सा ऑप्शन इसमें दिखाई दे रहा है आपको, एक अभिक्रिया जो ऊष्मा, सॉरी ऊष्मा अवशोषित करती है, मैंने गलत बोल दिया, ऊष्मा अवशोषित करती है, छोड़ती नहीं है, वो तो एक्सोथर्मिक होती है, एंडोथर्मिक है, ठीक है ना। यहाँ पे एंडोथर्मिक है, मैंने इसको शायद एक्सोथर्मिक पढ़ा। तो क्या हो जाएगा, a reaction that absorb heat, जो क्या करती हैं, हीट को एब्जॉर्ब करती हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, नेक्स्ट है बेटा what is an exothermic reaction. देखो ये वाला है, बहिस्रावी ग्रंथियां क्या है, जो ऊष्मा छोड़ती हैं, क्योंकि पहले वाले की उल्टी है ये, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट पर चलते हैं। पचास क्वेश्चन है तो टाइम तो लगेगा, इसलिए थोड़ा हम स्पीड में रहेंगे। क्वेश्चन नंबर सात है what is a decomposition reaction, यानी कि विघटन अभिक्रिया क्या है। तो यानी कि नाम से ही पता चल रहा है डीकम्पोजिशन, क्या हो रहा है, डीकम्पोजिशन। डीकम्पोजिशन का मतलब क्या है, किसी चीज़ को तोड़ देना। जैसे मान लेते हैं ये एक बड़ी चीज़ है, इसको छोटे छोटे हिस्सों में इस तरीके से तोड़ देना, तो हमने इसका क्या कर दिया, डीकम्पोजिशन कर दिया। एक बड़ी चीज़ को छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ देना ही क्या कहलाता है, डीकम्पोजिशन कहलाता है। तो देखते हैं कौन सा इसका ऑप्शन सही होना चाहिए। आइए पढ़ते हैं। विघटन एक अभिक्रिया है, कैसी अभिक्रिया है, एक अभिक्रिया जहां एक पदार्थ दो द्रव्यमान संरक्षण का नियम है। ये थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक हो गया है। ये क्या लिखा है, द्रव्यमान संरक्षण के नियम का, ये एक ही ऑप्शन दो बार आ गया। एक अभिक्रिया जहाँ एक पदार्थ द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या है, गलत है ये। एक पदार्थ बनाया है नष्ट नहीं किया जा सकता, ये भी गलत है। ये शायद इसके ऑप्शन गलत आ गए हैं। A reaction where one substance form two or more substance, यहाँ ये वाला सही है कि ए ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये गलत हो गया है, यानी कि a reaction where one substance, यानी कि कैसी रिएक्शन है? ऐसी रिएक्शन है जहाँ पर वन सब्सटेंस क्या फॉर्म करता है? टू और मोर सब्सटेंस। जब अभी अपनी बात करी हमने, जैसे एक बड़ी चीज़ को तोड़कर हम क्या कर सकते हैं? छोटी छोटी चीज़ें बना सकते हैं इस प्रकार से, वही तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन होगी। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, इसका ये ऑप्शन जो है चारों ये गलत हैं, इसका पहला वाला ऑप्शन सही है, क्वेश्चन ठीक है ये हिंदी में। नेक्स्ट पर बात करते हैं, what is a synthesis reaction. यहाँ पर है सिंथेसिस रिएक्शन। सिंथेसिस रिएक्शन क्या होती है? हिंदी में कहते हैं संश्लेषण अभिक्रिया क्या है। तो संश्लेषण अभिक्रिया के बाद बारे में बात करते हैं। एक अभिक्रिया जहाँ एक पदार्थ दो या दो से अधिक पदार्थ बनाता है, नहीं ये तो अभी अभी आपने पढ़ा डिकम्पोजिशन था। एक अभिक्रिया जहाँ दो या अधिक पदार्थ एक पदार्थ बनाते हैं, है ना, नाम से पता चल रहा है संश्लेषण। संश्लेषण का मतलब क्या है? मान लेते हैं ये छोटी छोटी दो चीज़ें हैं और हमने इनको मिलाया, मिलकर एक बड़ी चीज़ बना दी, तो हमारा इनका क्या हो गया? संश्लेषण हो गया, यानी कि क्या हो गया? सिंथेसिस हो गया। तो यहाँ पर कौन सा आंसर हमारा सही हो जाएगा? यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी, एक अभिक्रिया जहाँ दो या दो से अधिक पदार्थ एक पदार्थ बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है what is a displacement reaction. देखो नाम से पता चल रहा है डिस्प्लेसमेंट। मान लेते हैं ये आप हैं और ये आपके साथी हैं, आप दोनों क्लास में शोर कर रहे थे, तो टीचर ने क्या किया, टीचर ने आपको यहाँ पर बैठा दिया और आपके साथी को यहाँ पर बिठा दिया, तो आपका क्या कर दिया, आपका डिस्प्लेसमेंट कर दिया, यानी कि आपका स्थान परिवर्तित कर दिया। तो ऐसी कौन सी है? विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं हिंदी में। एक अभिक्रिया जहाँ एक पदार्थ दूसरे की जगह लेता है, लगभग यही बात हमने करी थी, तो हमारा पहला ही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ठीक। क्या होती है displacement reaction? A reaction where one substance takes the place of another. ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है what is a combustion reaction, यानी कि दहन अभिक्रिया क्या होती है। तो ये क्या है? A reaction that involves the combination of a substance with oxygen. ये पहला वाला इसका ऑप्शन सही है, है ना, क्योंकि ये क्या कह रहा है कि एक अभिक्रिया जो ऑक्सीजन के साथ क्या होती है, संयोजन में शामिल होती है, वो क्या होता है? कंबस्टन कहलाती है। ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है? What is an oxidation reaction. ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या है? तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया का वह अभिक्रिया इसमें इलेक्ट्रॉनों की क्या होती है, हानि होती है, या a reaction that involve the loss of electrons, यानी कि जहां पर इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है उसे कौन सी रिएक्शन कैसे कह देते हैं? ऑक्सीडेशन रिएक्शन। तो कौन सा आंसर ठीक हो जाएगा इसका? ए ठीक हो जाएगा। कौन सा? ए। नेक्स्ट पर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है? क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कह रहा है what is a reduction reaction, यानी कि अपचयन अभिक्रिया क्या होती है। रिडक्शन रिएक्शन के बारे में यहाँ पर बात करी गई है। तो रिडक्शन रिएक्शन क्या होती है बेटा? A reaction that involve the loss of electrons, ये तो होंगी नहीं क्योंकि अभी अभी हमने पहले ऑप्शन वाले में पढ़ा था, उसका आंसर था ये। A reaction that involve the gain of electrons, हमने क्या देखा था? हमने देखा था जो हमारा इससे पहले वाला क्वेश्चन था कौन सा था? ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ऑक्सीडेशन रिएक्शन में क्या होता है? इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है, और जबकि रिडक्शन रिएक्शन उसमें क्या होता है? रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का मतलब प्राप्ति होती है, इलेक्ट्रॉनों में बढ़ोतरी होती है, तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। तो कौन सा ऑप्शन ठीक हो जाएगा? बी, वह अभिक्रिया जिसमें इलेक्ट्रॉनों का क्या होता है? लाभ होता है। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What is a neutralisation reaction, यानी कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, नाम से पता चल रहा है न्यूट्रल। जैसा आपने देखा कि मान लो एक ये आप हैं और एक ये आपके दूसरे दोस्त हैं, इनके साथ किसी बात पर लेकर आपका झगड़ा हो गया। आगे क्लास में टीचर, क्लास में टीचर ने पूछा भाई क्या बात थी, तो आपका एक और तीसरा दोस्त सा, तो इनका भी दोस्त है और इनका भी दोस्त है, तो वो किसी के फेवर में नहीं बोल सकता। जब वो किसी के फेवर में नहीं बोलेगा तो वो कैसा रहेगा? वो रहेगा न्यूट्रल। कैसा रहेगा? न्यूट्रल। और जब वो न्यूट्रल रहेगा तो इसका मतलब क्या है? वो किसी के फेवर में बात नहीं कर रहा। तो यहाँ ऐसे ही न्यूट्रल रिएक्शन क्या होंगी? जो किसी के भी फेवर की बात नहीं करेंगी। It means क्या है? वह अभिक्रिया जिसमें अम्ल एवं क्षार का संयोजन होता है, ठीक है, न्यूट्रल रहती हैं यानी कि। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is a precipitation reaction, यानी कि प्रेसिपिटेशन रिएक्शन क्या होती है, यानी कि अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होती है। मैंने आपके पहले चैप्टर में से लगभग हर तरीके की रिएक्शंस को शामिल किया है यहाँ पर, ताकि आपके पेपर में कोई सा भी सवाल अगर पूछा जाता है तो आप उसको आसानी से कर पाएँ। तो अवक्षेपण अभिक्रिया क्या है? तो अवक्षेपण है वह अभिक्रिया जिसमें ठोस पदार्थ का क्या होता है? निर्माण होता है। तो a reaction that involves the formation of a solid, यानी कि जिसमें क्या होता है? फॉर्मेशन होता है किसका? सॉलिड का। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट है what is a chemical bond, यानी कि रासायनिक बंध क्या है। तो रासायनिक बंध क्या होते हैं? वह बल जो परमाणुओं को एक साथ रखता है, वही क्या है? रासायनिक बंधन है। A force, a force that holds atoms together, यानी कि जो केमिकल बॉन्ड कौन सा होता है? केमिकल बॉन्ड वो होता है, जैसे मान लेते हैं ये एक केमिकल है और इसमें छोटे छोटे क्या है हमारे छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना है, ये बात हम जानते हैं। तो इनको एक दूसरे के साथ होल्ड किए हुए जो बॉन्ड होगा हमारा, वही क्या होगा? हमारा केमिकल बॉन्ड। ठीक है, नेक्स्ट पर बात करते हैं। नेक्स्ट है The shiny finish of wall after white wash is because of, यानी कि जो फिनिशिंग आती है दीवार पर वो किसके कारण आती है? तो कैल्शियम ऑक्साइड होता है या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है या कैल्शियम कार्बोनेट होता है या कैल्शियम फॉस्फेट होता है। तो क्या होता है वो? कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट होता है या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। बहुत सारे बच्चे इन दोनों में कंफ्यूज होते हैं, तो ये इसका आंसर मैं आपको नहीं करा रहा हूँ, ये इसका आंसर ये आपके लिए होमवर्क है। आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे, मुझे कमेंट करेंगे इसका आंसर जिन बच्चों को पता है। ठीक है, कौन सा ऑप्शन होगा। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है? Which of the following statement of the reaction are correct. Three F E plus के फोर एच टू ओ, इधर क्या हो गया? Three F E O three F E two. बेटा इसके बारे में हम नहीं कह सकते क्योंकि ये जो है आपका क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा गलत लिख गया है। ये जो लाइन है इससे पूरा सवाल होगा और ये यहाँ पर गलत टाइप हो गया है और अभी फ़िलहाल मेरे पास है भी नहीं यहाँ पर, मैं पता भी नहीं कर सकता कि ये सही होगा। वैसे ये वाला जो होगा ये होगा four H two O gas है और इधर एफ ही है, लेकिन अब ये नहीं पता इसके आगे तीन लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ, तो हम ये नहीं बता सकते कि कौन सा वाला इसमें सही है। तो फिलहाल हम इस क्वेश्चन को क्या कर देते हैं, कट कर देते हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट चैप्टर आ गया एक तरीके से। अब ये जो आपका फाइव चैप्टर है, the process of respiration, यानी कि श्वसन की प्रक्रिया क्या है, तो इसके बारे में जान लेते हैं। तो श्वसन कैसी की प्रक्रिया है? एक ऑक्सीकारक अभिक्रिया जो ऊष्मागतिक होती है, एक अपचयन अभिक्रिया जो ऊष्माक्षेपी होती है, एक संयोजन अभिक्रिया जो ऊष्मागतिक होती है, एक ऑक्सीकरण अभिक्रिया जो ऊष्माक्षेपी होती है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, an oxidation reaction which is exothermic, जो कि क्या करती है, ऊष्मा को निकालती है। नेक्स्ट पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है burning of methane is an example of, जो मीथेन का जलना किसका एग्जाम्पल है, जल्दी बताए, सॉरी लाइव क्लास नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी, यानी कि first and second is the right answer. Methane का जलना किसका उदाहरण है? ओनली सेकंड, सॉरी मैंने गलत बता दिया, ओनली सेकंड। सेकंड क्या है? कंबस्टन रिएक्शन, यानी कि दहन अभिक्रिया है। कौन सी अभिक्रिया है? दहन अभिक्रिया है। नेक्स्ट पर बात करते हैं, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। Solution of substance X is used for white washing the substance X is, यानी कि एक्स पदार्थ का जो घोल है सफ़ेदी के लिए उपयोग किया गया है, तो वो क्या होगा? ये जो मैंने अभी आपको पीछे वाला क्वेश्चन दिया था ये लगभग उससे मिलता जुलता क्वेश्चन ही है, तो आप इसका भी आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। मैं ये देखना चाहता हूँ कि कौन बच्चा दोनों क्वेश्चन को समझ पाया है या नहीं समझ पाया है, तो आप इसका भी आंसर क्या करेंगे, कमेंट करेंगे।
है ना। उसमें हमने पूछा था कि चमक किससे आती है, और इसमें हमने पूछा है कि जो हम सफ़ेदी के लिए यूज़ करते हैं वो कौन सा होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है the given chemical reaction is an example of, यानी कि दी गई रासायनिक अभिक्रिया किसका उदाहरण है। तो आप इसको देख पा रहे हैं, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है बेटा डिस्प्लेसमेंट, यानी कि चीज़ों को हटाकर एक दूसरे ने उसकी जगह ले ली। जैसे देखिए ये एरो आएगा, ये लिखा हुआ है Z N plus C U S O four, ये थोड़ा सा गलत हो गया है, यहाँ फोर आएगा इसमें, और इसकी जगह पर क्या बन गया, इसकी जगह पर बन गया Z N S O four. तो Z N S O four बन गया। आपने क्या देखा, आपने देखा कि जो ये हमारे पास सी यू था, क्या था, सी यू था, सी यू को हटाकर कौन बैठ गया, जेड एन बैठ गया। तो इसने इसका क्या कर दिया, डिस्प्लेसमेंट। जैसे अभी अभी हमने क्लास में बात करी थी कि आपके टीचर ने आपको यहाँ बिठा दिया और आपके साथी को यहाँ बिठा दिया, तो वही चीज़ यहाँ पर हो गई, क्या हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, option number B, displacement is the right answer. Next पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, when a magnesium ribbon is burned in air the ash form is, यानी कि ये कहना चाह रहा है कि जब हम मैग्नीशियम रिबन को हवा में जलाते हैं तो जो बनने वाली राख होती है वो किस प्रकार की होती है। तो बस अब बच्चे जानते होंगे, अगर आपने क्लास में प्रैक्टिकल किया होगा तो कैसी होती है, वाइट होती है। कैसी होती है, वाइट होती है। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट है the reaction in which two compound exchange their ions to form two new compound is called, यानी कि ये कहना चाह रहा है कि जब दो यौगिक या कंपाउंड जो होते हैं आयनों का, यानी कि आयंस का इंटरचेंज करते हैं, आयन को एक्सचेंज करते हैं, तो जो नए यौगिक बनते हैं वो क्या कहलाते हैं, विस्थापन अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया या रेडॉक्स रिएक्शन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। यानी कि डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का मतलब क्या है, वो एक दूसरे को रिप्लेस कर देते हैं, यानी कि उसमें दो चीज़ें रिप्लेस होती हैं। एक तो होती है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो सिर्फ एक चीज़ को हटाती है, एक होता है डबल डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट यानी कि जिसका डिस्प्लेसमेंट कितनी बार हो रहा हो, जिसमें दो बार हो रहा हो, तो वो डबल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगी। सॉरी मैं इसका आंसर लगाना भूल गया, इसका आंसर होगा question number, option number C, द्विविस्थापन अभिक्रिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बात करते हैं, which of the given product is formed when calcium oxide reacts with water, यानी कि क्या बनता है जब कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट करता है। तो इसका आंसर क्या दे रखा है, स्लेक्ड लाइन, कैल्शियम ऑक्स, और दूसरा है कार्बन डाइऑक्साइड, तीसरा है कैल्शियम ऑक्साइड और चौथा है कार्बन डाइऑक्साइड। तो बेटा क्या बनता है, स्लेक्ड लाइन बनता है। क्या बनता है, स्लेक्ड लाइन। तो इसका कौन सा आंसर सही हो जाएगा, option number A is the right answer. Question number पच्चीस की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, which is the first enzyme that gets mixed with food in the digestive tract, यानी कि डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में पाचन में किसको, कौन सा एंजाइम है जो हमें हेल्प करता है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा? इसका आंसर हो जाएगा एमाइलेज। कौन सा हो जाएगा? एमाइलेज। नेक्स्ट पर चलते हैं। देखिए मैंने लगभग सभी क्वेश्चंस को इसमें शामिल कर लिया है। मेरे हिसाब से आपका जो भी क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव वाला, इससे बाहर नहीं जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स को दे, देखते हैं। रंध्र छिद्र का खुलना और बंद होना इस पर निर्भर करता है। थोड़ा इंग्लिश में समझते हैं, इंग्लिश में कम समझ में आ रहा है। The opening and closing of the stomatal pore depends on, यानी कि जो स्टोमेटा होता है, स्टोमेटा के होल्स का बंद होना और क्लोज होना किसके ऊपर डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है आपका वाटर इन गार्ड सेल्स, यानी कि रक्षक कोशिकाओं में पानी की जितना पानी होगा उसके हिसाब से वो ओपन और क्लोज होंगी। देखिए ये एक क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है। क्या है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस? ये अलग से मैंने फ़ोटो लगाया है क्योंकि ये फ़ोटो पेस्ट नहीं हो पा रहा था। इसने पूछा है, दो पार्ट दे रखे हैं, एक इसने ए दे रखा है और एक इसने बी दे रखा है डायग्राम में। तो इसने पूछा है कि ये ए और बी किसको शो करते हैं। तो बेटा इसका जो आपका आंसर होगा, इसका आंसर होगा option number A is the right answer. जो ए है आपका वो किसको दिखा रहा है? गार्ड सेल को दिखा रहा है, और जबकि बी जो दिखा रहा है किसको दिखा रहा है? स्टोमेटा पोर को दिखा रहा है। ये लगभग ऊपर वाले प्रश्न से मिलता जुलता प्रश्न था। नेक्स्ट पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, जो कि क्वेश्चन नंबर चार नहीं कहेंगे हम, इसको कहेंगे क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। थोड़ा सा मैं इसको साफ कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर क्या है? ये है बेटा क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में इसने क्या कहा है? इसने पूछा है कंप्लीट the following reactions, यानी कि हमें इस रिएक्शन को कंप्लीट करना है। क्या हुआ? जब कार्बन डाइऑक्साइड ने जल के साथ रिएक्शन किया, किसकी प्रेजेंट में? सनलाइट की प्रेजेंट में, तो हमें क्या प्राप्त हुआ? ग्लूकोज प्राप्त हुआ और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन प्राप्त हुई। तो अब आपने क्या देखा कि ये क्या है? ये फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन है। और फोटोसिंथेसिस किस किस की प्रेजेंट में होती है? एक तो सनलाइट की प्रेजेंट में होती है और एक क्लोरोफिल की प्रेजेंट में होती है। तो ये क्लोरोफिल इसका क्या हो जाएगा? Right answer. Question number twenty nine की बात करते हैं। The energy currency of the cell is, अलग आ गया है अलग अलग पेज पर, कोई दिक्कत नहीं है। इसने पूछा है कोशिका की ऊर्जा मुद्रा क्या होती है। तो आप जानते हो कोशिका को किसके रूप में, किसके रूप में कंपेयर करते हैं कोशिका को? कोशिका को हम कंपेयर करते हैं एटीपी के फॉर्म में। तो क्या हो जाएगा? एटीपी हो जाएगा। कंपेयर नहीं, सॉरी, कैलकुलेट। अगला है the blood leaving the tissues becomes richer in, यानी कि जो ऊतकों से निकलने वाला रक्त अधिक मात्रा में किसमें होता है? कार्बन डाइऑक्साइड में, जल में, हीमोग्लोबिन में या ऑक्सीजन में? तो आप सभी जानते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है the internal या cellular energy reserves in autotrophs is, यानी कि स्वपोषी में जो आंतरिक ऊर्जा भंडार होता है वो किसके रूप में होता है? वो होता है स्टार्च के रूप में। स्टार्च के रूप में नहीं होना चाहिए, ग्लूकोज के रूप में होना चाहिए मेरे हिसाब से। तो इसका answer question number thirty one, question number thirty one का आंसर होना चाहिए स्टार्च। हाँ ठीक है, starch is the right answer. Next पर बात करते हैं।
नेक्स्ट है during deficiency of oxygen in tissues of human beings pyruvic acid is converted into lactic acid, यानी कि जो हमारी ऑक्सीजन की कमी के दौरान जो हमारा पायरुविक एसिड होता है वो किसमें परिवर्तित हो जाता है, लैक्टिक एसिड में परिवर्तित हो जाता है। तो ऐसा किसकी वजह से होता है, ऐसा होता है साइटोप्लाज्म की वजह से। ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं, question number thirty three. Question number thirty three क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कह रहा है संकुचन के दौरान हृदय के अंदर रक्त के वापस प्रवाह को कौन रोकता है। यानी कि जब हमारा ब्लड सिकुड़ता है, सॉरी ब्लड नहीं, हमारा हार्ट सिकुड़ता है, तो उस दौरान जो ब्लड वापस हमारे हार्ट में ना आए उसको रोकने के लिए किसके क्या लगा हुआ होता है हमारे ब्लड के अंदर, तो उसको रोकने के लिए हमारे हार्ट में लगे होती हैं क्या, वाल्व्स लगे हुए होते हैं। क्या लगे हुए थे, वाल्व्स इन हार्ट, यानी कि हृदय में वाल्व लगे हुए होते हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है हमारे पास, निम्नलिखित में से किस एंजाइम को सक्रिय होने के लिए अम्लीय माध्यम की आवश्यकता होती है। तो ये कौन सा है, ये पेप्सिन है, इसको तो आप जानते होंगे लगभग सभी बच्चे। Which of the following enzyme needs an acidic medium to be active, pepsin हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, an organism which breaks down the food material outside the body and then absorb it is, यानी कि बाहर उसको क्या करता है, अ, वो करता है, क्या बोलते हैं उसे, ब्रेक डाउन करता है और फिर उसको एब्जॉर्ब करता है। ऐसा कौन करता है, तो ऐसा करता है कौन, फंजाई एंड राइजोपस। है क्या कहीं इसमें अ, दिखाई दे रहा है कहीं, यहाँ ये ना D option, fungi and Rhizopus. ये है एक जीव जो शरीर के बाहर खाद्य पदार्थ को तोड़ता है और फिर उसे अवशोषित करता है, वह है एक जीवाणु राइबोजियम और एक कवक राइजोपस। ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, name a circulatory fluid in the human body other than blood, यानी कि मानव के शरीर में रक्त के अलावा किसी अन्य परिसंचारी द्रव का नाम बताइए। ब्लड के अलावा क्या होता है, तो क्या होता है ब्लड के अलावा, ब्लड के अलावा होता है लिम्फ, क्योंकि ये क्या होती हैं, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी और ये सब किसमें होती हैं, ये तो सब ब्लड में ही होती हैं। तो क्या हो जाएगा, लिम्फ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, लिम्फ। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर, ये कह रहा है the respiratory pigment in human नहीं होगा, ये ह्यूमन होगा, ह्यूमन होगा, ह्यूमन बीइंग is, क्या होगा, ह्यूमन बीइंग। तो क्या होता है, आप सभी बच्चे जानते हैं क्या होता है, हीमोग्लोबिन। क्या होता है, हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है root of the plant absorb water from the soil through the process of, यानी कि पौधों की जड़ें मिट्टी से पानी को किस प्रक्रिया के माध्यम से अवशोषित करती हैं, तो डिफ्यूजन के द्वारा, ट्रांसपिरेशन के द्वारा, ऑस्मोसिस के द्वारा या नन ऑफ these के द्वारा। तो ऐसा बेटा किसकी वजह से होता है, ऐसा परासरण की वजह से होता है, ऑप्शन नंबर सी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं ऑस्मोसिस।
आवाज़ में थोड़ी सी दिक्कत लग रही होगी क्योंकि गला पूरी तरीके से सही नहीं है, लेकिन आपका पेपर है तो क्लास लेना भी थोड़ा ज़रूरी था, तो मैंने सोचा क्लास ले ले लेते हैं। मैं रेगुलर इसमें पढ़ा रहा हूँ, मैंने बीच में आपसे किसी तरीके की कोई भी बात नहीं की है। आप भी सभी बच्चे इसको इसी तरीके से ध्यानपूर्वक देखेंगे। जल्दी हमारा वीडियो समाप्त होने वाला है। हमारे पचास क्वेश्चन है और हम चालीस क्वेश्चन पर आ चुके हैं। श्वसन के दौरान गैसों का आदान प्रदान होता है। क्या होता है? During respiration exchange of gases takes place in. तो कौन सा हो जाएगा इसका बताओ जल्दी से। इसका हो जाएगा फोटो, सॉरी मैं गलत बोल गया, इसका क्या हो जाएगा, दूसरा क्वेश्चन है ये, ये हो जाएगा एल्वली ऑफ लंग्स, यानी कि बी, फेफड़ों की एल्वली में। भाई फेफड़ों में ही तो हमारी आदान प्रदान होता है गैसों का, तो इसका नंबर कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, बी। नेक्स्ट पर चलते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस। ये कह रहा है what is the process which plants make their own food. ये तो आपको सबको बच्चे बच्चों को पता है कि प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ही तो वो अपना क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस के द्वारा ही तो अपना खाना बनाते हैं। ठीक, नेक्स्ट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या कह रहा है, यह कह रहा है which process occurs in the mitochondria of cells, यानी कि कोशिकाओं के माइटोकॉन्ड्रिया में कौन सी प्रक्रिया होती है, प्रकाश संश्लेषण होता है या रेस्पिरेशन होता है या ट्रांसपिरेशन होता है या ऑस्मोसिस होता है। तो बेटा इसमें क्या होता है, रेस्पिरेशन होता है, श्वसन होता है। ध्यान रखेंगे सभी बच्चे। नेक्स्ट पर चलते हैं। कौन सा क्वेश्चन था ये, हाँ फोर्टी वन था, फोर्टी टू पर आ जाते हैं। ये है what is the by product of photosynthesis, यानी कि प्रकाश संश्लेषण से क्या उत्पाद बनता है। तो आपको बताया भाई क्या बनता है, ऑक्सीजन बनती है नहीं बनती, ऑक्सीजन है क्या इसमें कहीं, ऑक्सीजन है कि ये रही है ना। नेक्स्ट पर चलते हैं। फोटोसिंथेसिस के द्वारा तो लेकिन बेटा ग्लूकोज भी बनता है और जल भी निकलता है, हाँ पर ठीक है ऑक्सीजन वाला ही ऑप्शन इसमें सही है। नेक्स्ट पर चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, थ्री नहीं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। ये क्या है, what is the process by which water moves through a plant from the root to the leaves and in then released into the air as water vapour, यानी कि फिर उसको वाटर वेपर के रूप में निकाल लेता है। वह कह रहा है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पानी एक पौधे से पत्तियों तक पहुंचता, जड़ों से पत्तियों तक पहुंचता है और फिर जल बाष्प के रूप में हवा में छोड़ देता है। क्या कहलाता है, श्वसन कहलाता है, प्रकाश संश्लेषण कहलाता है, बाष्पोत्सर्जन कहलाता है, परासरण कहलाता है। तो अभी अभी ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है ट्रांसपीरेशन। क्या कहलाता है, ट्रांसपीरेशन। ट्रांसपीरेशन कौन सा है, option number C is the right answer. Next पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which part of the plant cell is responsible for photosynthesis, यानी कि फोटोसिंथेसिस के लिए कौन सा पार्ट जो है वो रेस्पॉन्सिबल होता है? पदार्थ की कोशिकाओं का कौन सा भाग प्रकाश संश्लेषण के लिए जिम्मेदार होता है? आप सभी जानते हैं क्लोरोप्लास्ट होता है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? क्लोरोप्लास्ट। 45 पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 क्या कह रहा है? 45 है what is the energy source for cellular cellular respiration, यानी कि सेलुलर रेस्पिरेशन के लिए कौन जिम्मेदार है या उसकी एनर्जी का सोर्स क्या है? तो इसके क्या है? ग्लूकोज है। क्या है? ग्लूकोज। ग्लूकोज। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट है what is the by product of aerobic respiration, यानी कि एरोबिक श्वसन का उत्पाद क्या है? तो एरोबिक क्या क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर। तो है क्या इसमें कोई ऑप्शन? हाँ, A, option number A, carbon dioxide and water. Next पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है what is the process by which the body removes waste products, यानी कि जो वेस्ट प्रोडक्ट्स को बॉडी किसके द्वारा रिमूव करती है? उत्सर्जन के द्वारा, शोषण के द्वारा, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, बाष्पोत्सर्जन के द्वारा। तो इसका क्या हो जाएगा? एक्सक्रीशन, यानी कि क्या करती है? मल त्याग जिसे हम कह देते हैं, उत्सर्जन, यानी कि चीज़ों को बाहर निकाल देना, जो कि आप सुबह को हकटन जाते हैं उसके बारे में बात की जा रही है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the process by which the food maintains the stable internal environment despite change in external condition, यानी कि ये कहना चाह रहा है कि वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा शरीर बाहरी परिस्थितियों में परिवर्तन के बावजूद भी एक स्थिर आंतरिक वातावरण बनाए रखता है, यानी कि बाहरी चेंजेस होते रहते हैं उसके बावजूद भी हमारी बॉडी में इंटरनली चेंजेस बहुत कम आते हैं, उसका क्या रीज़न है उसके बारे में यहाँ पर बात करी गई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा होम्योस्टेसिस, यानी कि हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में भी इसको होम्योस्टेसिस ही कहेंगे। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट पर चलते हैं, फोर्टी नाइन क्वेश्चन है हमारा। हम्म, ये है। अब मैंने आज आपसे को अलग से क्वेश्चन इसलिए नहीं दिया है कमेंट करने के लिए क्योंकि मैंने आपको पहले ही दो क्वेश्चन दे दिए हैं जिनका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर है which organ is responsible for filtering waste and excess substance from the blood, यानी कि रक्त से अपशिष्ट और अतिरिक्त पदार्थ को छानने के लिए कौन सा अंग जिम्मेदार है, यानी कि ब्लड को ब्लड प्यूरिफिकेशन का काम कौन करता है? तो ब्लड प्यूरिफिकेशन का काम कौन करता है? किडनी करती है। क्या आपको किडनी कहीं दिखाई दे रही है इसमें? हाँ, ऑप्शन नंबर डी में। कहाँ है? ऑप्शन नंबर डी, हिंदी में कहते हैं गुर्दा। क्वेश्चन नंबर पचास की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पचास क्या है? What is the term for the movement of molecules from an area of high concentration to an area of low concentration, यानी कि हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर का जो प्रोसेस है वो क्या है? तो वो क्या क्या कहलाता है हमारा? विसरण कहलाता है। क्या कहलाता है? विसरण, या इंग्लिश हिंदी में विसरण कहते हैं और इंग्लिश में क्या कहते हैं? डिफ्यूजन कहते हैं। अब बेटा देखो यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चंस और लिए हैं, इन क्वेश्चंस को हम समझेंगे क्योंकि इस तरीके का मुझे ऐसा लगता है कि इस तरीके का क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा जा सकता है। देखो हमें यहाँ पर समझना है सबसे पहले एक, पहली कॉम्बिनेशन यानी कि नाम से ही पता चल रहा है चीज़ों को मिलना, यानी कि चीज़ें मिलकर क्या हो जाएंगी, कॉम्बिनेशन। जैसे आपका आपके पड़ोस वाले बच्चे के साथ कॉम्बिनेशन हो गया कि भाई दो क्वेश्चन तू याद करके आना, दो क्वेश्चन मैं याद करके आऊँगा, वो मुझे बताएगा, तू मुझे बताना। तो ये आपका हो गया कॉम्बिनेशन। डिकम्पोजिशन मैंने अभी अभी आपको बताया था, तो एक चीज़ को तोड़कर चीज़ों में बांट देना डिकम्पोजिशन। डिस्प्लेसमेंट मैंने अभी अभी आपको बताया था, आपकी जगह आपके दोस्त को बैठा देना और आपके दोस्त की जगह आपको बैठा देना। डबल डिस्प्लेसमेंट मैंने आपको बताया था, जिसमें दो बार डिस्प्लेसमेंट हो रहा हो। अब इन्हीं से संबंधित नीचे ये हमारे आंसर क्वेश्चन दिए गए हैं। अब ये पूछना चाह रहा है कि ये किस रिएक्शन के द्वारा चीज़ें अलग हो रही हैं, यानी कि इन चारों में से ही कोई ना कोई सा लग रहा है इसमें, तो बस हमें ये बताना है कि कौन सा इसमें सही होगा। तो चलिए देख लेते हैं, मैं पहले इसको साफ कर देता हूँ थोड़ा, आ जाते हैं। अब हम पता करते हैं, जैसे कि अब मेरे पास ये पहला वाला दिखाई दे रहा है, ये आपको भी दिख रहा होगा ये वाला। तो देखो इसको समझने का प्रयास हम थोड़ा सा करेंगे, मैं अलग कलर यूज़ कर लेता हूँ जिससे कि आपको थोड़ा समझ में आए। देखो यहाँ क्या है, सी ओ थ्री है, यहाँ भी क्या है, ओ है, ठीक है, और यहाँ पर क्या है, जेड एन है, और यहाँ पर सी ओ टू है। तो आपने क्या देखा, देखो भाई डिकम्पोज कौन सी चीज़ होगी जो बड़ी चीज़ होगी, तो आपने क्या देखा, ये यहाँ पर क्या था, ये यहाँ पर अकेला था, पूरा अकेला था या नहीं था, तो ये टूट कर कितनी चीज़ों में बन गया, दो चीज़ों में बन गया। तो इसका क्या हो गया, डिकम्पोजिशन। इसलिए पहले का आंसर क्या हो जाएगा, पहले का आंसर हो जाएगा सेकंड। क्या हो जाएगा, सेकंड। दूसरे पर आ जाते हैं, दूसरा क्या है, पी बी है और C U C L two है। जब हमने इनको मिलाकर बनाया तो क्या बना, P B C L two बना और सी यू बना। तो इसको देखिए, देखिए यहाँ भी सी एल टू है, ये रहा सी एल टू, और यहाँ भी सी एल टू है, लेकिन आपने क्या देखा, आपने देखा इसने पी बी को हटाकर खुद बैठ गया जाकर, क्या सी यू को हटाकर कौन बैठ गया, पी बी बैठ गया। तो ये क्या हो गया, यानी कि जब एक बंदे को बैठाकर उसकी जगह पर दूसरा बैठा दिया तो क्या हो गया, डिस्प्लेसमेंट। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट। तो ये बात क्लियर है। तो तीसरे सेकंड वाले का आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड वाले का आंसर हो जाएगा, चलो देखो यहाँ लिखे हुए हैं हिंदी में, मैं अलग से नहीं लिख रहा हूँ इन्हें ताकि हमें थोड़ा परेशानी ना हो। ये पहले का आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड, अगले का आंसर क्या है, थर्ड, यही हो गया ना थर्ड। नेक्स्ट पर आ जाते हैं, नेक्स्ट क्या है, हमने हाइड्रोजन लिया और क्लोरीन लिया और हमने क्या बना दिया, एच सी एल बना दिया। क्या बना दिया, एच सी एल। तो हमने क्या देखा, यही तो हुआ कॉम्बिनेशन, दोनों ने मिलकर क्या बना दिया, पेपर कर डाला गया। दो क्वेश्चन तू तैयार करके आना, दो क्वेश्चन मैं तैयार करके आऊँगा, पेपर हो जाएगा पूरा। तो इन्होंने भी क्या करा, इन दोनों ने भी मिलकर क्या करा, ये दोनों आपस में मिले तो इनमें क्या हो गया, कॉम्बिनेशन। क्या हो गया, कॉम्बिनेशन। नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है ये सी ए सी ओ थ्री। आपने फिर से देखा क्या है, एक चीज़ है, एक चीज़ है तो टूट कर कितनी चीज़ें बना दी, दो चीज़ें बना दी। जब दो चीज़ें बना दी तो टूट गई, तो क्या हो गया, इनका डिकम्पोजिशन हो गया। अगले की बात करते हैं, अगले में क्या है, एन ए सी एल है और ए जी एन ओ थ्री है और फिर ए जी सी एल है और N A N O three है। यहाँ पर आप देखो, देखो ए जी को हटाकर तो एन ए आ गया, क्या आ गया, एन ए, आया नहीं आया। तो यहाँ पर ए जी एन, क्योंकि देखो एन ओ थ्री यहाँ भी है और अलग कलर ले लेता हूँ, ये रहा एन ओ थ्री यहाँ भी है और एन ओ थ्री यहाँ भी है, लेकिन यहाँ पर क्या था, ए जी था, और यहाँ पर क्या आ गया? एन ए आ गया। यहाँ पर क्या था? यहाँ पर आपका सी एल था, सी एल ये रहा और सी एल यहाँ भी है, लेकिन यहाँ सी एल के साथ क्या था? एन ए था, लेकिन यहाँ सी एल के साथ क्या आ गया? ए जी आ गया। तो इसमें आपने क्या देखा, इसमें डिस्प्लेसमेंट कितनी बार हो रहा है? इसमें डिस्प्लेसमेंट दो बार हो रहा है, एक बार एन ए का हो रहा है डिस्प्लेसमेंट, एन ए का है ना, और एक बार ए जी का हो रहा है। कितना डिस्प्लेसमेंट हो रहा है? दो का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर चार, क्या? डबल डिस्प्लेसमेंट। तो क्लियर है, ये बात भी आपको समझ में आई होगी, उम्मीद है, है ना। इसमें तो बस मैं यही बताना चाह रहा था आपको, इसमें हमारा क्या हो रहा है, इसमें हो रहा है हमारा डबल डिस्प्लेसमेंट। क्या हो रहा है बेटा इसमें हमारा डबल डिस्प्लेसमेंट। अगले की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर क्या है, ये कह रहा है, फिर देखो वही चीज़ें आ गई कि दो चीज़ें मिली और मिलकर एक चीज़ बना दी, तो क्या हो जाएगा? कॉम्बिनेशन, जो हमने पहले वाला पढ़ा था। और क्वेश्चन नंबर लास्ट है, क्वेश्चन नंबर लास्ट का मैं ये हटा देता हूँ, इसको आप इसका मुझे आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इसमें कौन सा होगा, ठीक है। तो उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और यह आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।